ये अंकुरित मूंग है। तो आज हम इससे बनाएँगे बहुत ही पौष्टिक डिश। तो इसके लिए सबसे पहले थोड़ा पानी और नमक डालकर इसे कुकर में एक सीटी बजने तक मैंने इसे पका कर रख लिया है। इसे ज़्यादा पकाएँगे नहीं, एक सीटी काफ़ी है। और अब बनाने की विधि तो सबसे पहले कढ़ाई में थोड़ा तेल डाल देते हैं। बहुत जल्दी बन जाता है ये और बहुत स्वादिष्ट भी है। तो जब तेल गर्म हो जाए तो सरसों डालेंगे इसमें और जब सरसों फूटने लगे तब हम इसमें बारीक कटे हुए जो प्याज है, हरी मिर्च, लहसुन, अपने स्वाद के अनुसार आप इसकी मात्रा ले सकते हैं और करी पत्ते, इन सभी को हम डालेंगे और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए, जब ये फ्राई होने लगेगा तब ये इसका एक अच्छा स्मेल भी आता है और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो अब हम इसे अच्छी तरह से हिलाते हुए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। और जब फ्राई हो जाता है तब इसके बाद इसमें हमने ये लाल मिर्च, जो सूखी लाल मिर्च है, उससे डालने से तो इसका एक दूसरा ही स्वाद आता है। तो इसे अपने स्वाद अनुसार हम एक या दो डाल सकते हैं। और जब ये भी फ्राई हो जाए इस तरह से, तब हम इसमें जो बाकी मसाले हैं वो सब डालेंगे। तो सबसे पहले हल्दी का पाउडर, ये आधा चम्मच मैंने डाला है। पेपर पाउडर इसे भी डालेंगे और साथ ही मैंने दो टेबलस्पून के करीब फ्रेश कोकोनट जिसे ग्रेट करके रखा हुआ था, इसे डाल देंगे। और इसे अच्छी तरह से हम इसे मिला लेते हैं। साथ ही थोड़ा नमक भी डालेंगे स्वाद अनुसार। ये नमक हम इसे स्वाद अनुसार डालेंगे क्योंकि पहले हमने जो कुकर में पकाया हुआ है मूंग उसमें डाला था। तो अब अगली बार जब हम डालते हैं तो देख करके लेंगे कि नमक हमें कितना चाहिए। तो अब ये बिल्कुल तैयार है। इसे हम थोड़ी देर हम इसे और फ्राई कर लेते हैं ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और ये बहुत आसान है, इस तरह से ये तैयार हो जाता है हमारा बिल्कुल स्वादिष्ट और पौष्टिक अंकुरित मूंग। तो आप इसे बना करके देखिए, बिल्कुल स्वादिष्ट भी है ये। और ये बहुत जल्दी बन भी जाता है। इसे हम चावल के साथ, चपाती के साथ या ऐसे भी किसी भी तरह से आप ले सकते हैं। तो ये सबसे आसान है तरीका और इसको अपने स्वाद अनुसार अपने मसालों को भी थोड़ा बहुत बदल सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।